चेन कह लो या हैवी रोप कह लो, जो कि हमने एक लूप के फॉर्म में रखी हुई थी, ठीक है। बहुत बार आपको जो सोल्यूशन दिया जाएगा वो पहले वाला जो मैंने सोल्यूशन बता दिया था वो दिया जाएगा, लेकिन बच्चों वो गलत होता है। हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ने अपना मीनिंग लूज कर दिया। हम किसी को भी हॉरिजॉन्टल नहीं कहेंगे, किसी को भी वर्टिकल नहीं कहेंगे। जैसे वेज के ऊपर इधर एक्ट करेगा और इसके ऊपर इधर एक्ट करेगा। क्वेश्चन हमसे इसी नॉर्मल की वैल्यू को निकालने के लिए बोल रहा है। हमें इस सरफेस में हल्का सा यहाँ पे कर्वेचर देना पड़ेगा, समझ आ रहा है। सोल्यूशन देखकर उनको लगता है कि हाँ सोल्यूशन में कोई गलती तो नहीं है, तो ये आंसर ये होना चाहिए, हो सकता है, लेकिन उनको ये पता नहीं लगता है कि हमारे सोल्यूशन में क्या गलती थी, मतलब कि।
हाय बच्चों, मैं विकास अग्रवाल फिर से आ गया हूं आपके सामने Aspire series का नेक्स्ट सेशन लेके। आज के सेशन में हम सेंटर ऑफ मास और कोलिजन्स वाले जो कॉन्सेप्ट है उनके ऊपर हम कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। Without wasting time we will start. Before we start there is one thing that I would like to tell you about the founders Telegram channel. So Vedantu के जो फाउंडर्स हैं Anand Prakash सर, पुलकित जैन सर और वामशी कृष्णा सर, ये तीनों फाउंडर्स इस टेलीग्राम चैनल पे प्रेजेंट है, जहां पे ये बच्चों से रेगुलरली इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। इस चैनल को आप जरूर ज्वाइन करिए ताकि आप तीनों फाउंडर से डायरेक्टली इनके मैसेजेस सुन सके। यहाँ पे क्या होता है, किस तरह की एक्टिविटीज होती है इस चैनल पे, मैं आपको बताऊंगा। आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके इस चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं कर रखा है तो। यहाँ पे होता क्या है, तो यहाँ पे आपसे कंटेंट शेयर किया जाता है, ठीक है। हमारे फाउंडर्स जो कि खुद बहुत ही अच्छे टीचर रह चुके हैं, जिन्होंने रैंक वन भी निकाली हुई है IIT JEE के अंदर दो बार, ठीक है। तो वो कंटेंट आप लोगों से शेयर करते हैं जो कि आपको सॉल्व करने से बेनिफिट होगा। इस तरह का कंटेंट आपको मोटिवेशनल मैसेजेस और या मोटिवेशनल सेशंस भी मिलेंगे फाउंडर्स के, ठीक है। एंड इस तरह से डेली मैसेजेस जो सर डालते रहते हैं आप लोगों को मोटिवेट रखने के लिए। तो I would say कि प्रिपरेशन की मेन स्ट्रीम में बने रहने के लिए this is a very good channel, जहां पे आपको डेली डोज ऑफ मोटिवेशन भी मिलती रहेगी और आपको रेलेवेंट कंटेंट भी मिलता रहेगा, ठीक है। तो ये एक पॉइंट है। दूसरा पॉइंट ये है कि जो बच्चे अभी इमीडिएटली 2024 में यानी कि मई में जो JEE Advance एग्जाम होने वाला है वो देने वाले हैं, and if they are looking for a good problem set जिसमें कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम हो लेकिन जो कॉन्सेप्ट कवरेज है वो ज्यादा हो, जिसमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चन ज्यादा हो, एक वैरायटी के क्वेश्चन बार बार रिपीट ना हो, ठीक है, और क्वेश्चन का लेवल एडवांस का हो, इस तरह का अगर आप कोई कंटेंट ढूंढ रहे हैं तो गाइस Vedantu की ये जो रैंक एक्सेलरेटर बुक्स हैं, ठीक है, you can procure them, you should get them and you should start solving them, ठीक है। बहुत ही अच्छा कंटेंट है, ये वही कंटेंट है जो Eklavya के बच्चे सॉल्व कर रहे हैं अभी इस समय, ठीक है। तो आप भी इस कंटेंट का फायदा उठाइए, इसको आप परचेज कर सकते हैं। ये अमेजॉन पे भी अवेलेबल है, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में है, और ये Vedantu स्टोर पे भी अवेलेबल है। आप Vedantu की वेबसाइट पे जाके Vedantu स्टोर को विजिट करके वहां से भी परचेज कर सकते हैं। और बच्चों, with this now let's begin with our first question for today. तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैं एक बार फिर से बाहर जाता हूं, आप लोग क्वेश्चन को पढ़ लीजिए और आप वीडियो पॉज करके खुद इस क्वेश्चन को ट्राई करिए, ठीक है। एंड उम्मीद करता हूं कि आपने ऐसा किया है और अब देखते हैं कि कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो क्वेश्चन कह रहा है कि there is a uniform rope of linear mass density lambda and length L and it is coiled on a smooth horizontal surface. One end is pulled up with a constant velocity v. Then the average power applied by the external agent in pulling the entire rope just off the ground. ठीक है, तो इसको पूरी तो बेसिकली आ, क्या हो रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको समझ लेते हैं। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि मान लो ये एक सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर हमारे पास एक चेन थी जो कि हमने, चेन कह लो या हैवी रोप कह लो, जो कि हमने एक लूप के फॉर्म में रखी हुई थी, ठीक है। और उसके बाद हमने इसके एक एंड को पकड़ के लिफ्ट करना स्टार्ट कर दिया। कुछ देर के बाद ये पूरी की पूरी चेन हवा में आ चुकी होगी, ठीक है। तो इस समय जो एक्सटर्नल एजेंट है वो इसको एंड को ऊपर खींच रहा है। तो ये इनिशियल फिगर है, ये फाइनल फिगर है, बीच का फिगर यहाँ इस क्वेश्चन में दे रखा है, समझ रहे हैं? बीच की जो स्टेट है, यानी कि कुछ जो चेन है वो अभी भी सरफेस से लिफ्ट करना बाकी है और कुछ चेन को हम लिफ्ट कर चुके हैं। तो ये जो फिगर है ये इंटरमीडिएट सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ये उस सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहा है जबकि अभी चेन ऊपर उठ रही है, ठीक है। तो आ, हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि एवरेज पावर कितनी डिलीवर करी है एक्सटर्नल एजेंट ने, वो आप बताइए। तो यहाँ पे एक्सटर्नल एजेंट एक फोर्स भी लगा रहा होगा, ये फोर्स कांस्टेंट होगा या नहीं ये भी हमें नहीं पता, ठीक है। तो इसके बारे में हम विचार करेंगे कि ये कांस्टेंट होगा, वेरिएबल होगा, कैसा होगा, ठीक है। लेकिन मेरे मन में जो पहले थॉट्स आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि जब हमसे कहा जाता है कि भाई आप एवरेज पावर कैलकुलेट करो, या इन जनरल किसी भी क्वांटिटी के एवरेज की बात की जाती है, या चलो मैं फिलहाल पावर की बात कर लेता हूँ, तो इसका मतलब होता है कि हम जो टोटल वर्क डन है, ठीक है, या जो भी वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट, यहाँ पे एक्सटर्नल एजेंट की पावर पूछी गई है, तो work done by external agent, यहाँ पे टोटल से मतलब क्या हुआ, टोटल से मतलब हुआ इनिशियल फिगर, ठीक है। ये जो इनिशियल फिगर था इस सिचुएशन से लेके इस फाइनल सिचुएशन तक आने की ड्यूरेशन में, इस पूरे पीरियड में, इस पूरी अवधि के अंदर, ठीक है, एक्सटर्नल एजेंट ने जो भी वर्क कर लिया है वो वर्क आप कैलकुलेट कर रहे हो और फिर कितना टाइम लगा उस टाइम से डिवाइड कर दो, इससे आपको एवरेज पावर पता लग जाएगी, ठीक है। तो मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि हम टाइम के बारे में सोच लेते हैं पहले कि कितना टाइम लगा होगा, ठीक है। ये सोचना कोई कठिन काम नहीं है। क्यों कठिन काम नहीं है? क्योंकि एक्सटर्नल एजेंट ने क्या किया होगा, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से एक एंड पकड़ के उसको ऊपर उठाना चालू किया है we speed से, और जब ये एंड पूरा एल डिस्टेंस ऊपर जा चुका होगा, ठीक है, ये ये एंड जब एल डिस्टेंस ऊपर जा चुका होगा तब हम ये कह पाएंगे कि पूरी तरह से चेन हवा में आ गई होगी, ठीक है। तो अगर ये पॉइंट एल डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है, वी स्पीड से ट्रैवल कर रहा है, तो ऐसा करने में जो समय लगने वाला है, ठीक है, उसे हम एल अपॉन वी लिख सकते हैं। बड़ा सिंपल है ये तो। तो टाइम हमें पता लग गया। अब हमें बात करनी चाहिए कि एक्सटर्नल एजेंट ने वर्क कितना किया होगा। वर्क की कैलकुलेशन हम किस तरह से करते हैं वो देखते हैं। इस क्वेश्चन में सबसे ट्रिकी पार्ट वर्क की कैलकुलेशन करना ही है, यहीं पर ज्यादातर बच्चे गलती करते हैं। तो वर्क की कैलकुलेशन के ना दो थॉट्स हैं जो बच्चों के माइंड में आते हैं, ठीक है। एक है जो कि बहुत ही सिंपल थॉट है और उससे गलत आंसर आ जाता है, और दूसरा है जो कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन सही आंसर वही देता है। तो पहले जो सिंपल थॉट है उसको हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो ज्यादातर बच्चों के माइंड में ये होता है कि हम वर्क कैलकुलेट करने के लिए क्या कर सकते हैं, हम ये चेक कर सकते हैं कि इनिशियल सिचुएशन क्या थी, फाइनल सिचुएशन क्या थी, और इस बीच में वर्क कितना हुआ है, वो वर्क एक्सटर्नल एजेंट नहीं किया होगा। यानी कि एक जो थॉट प्रोसेस है वो ये कहता है कि वर्क निकालने के लिए हम इस तरह से कह सकते हैं कि work done by external agent, ठीक है, we can say that work done by external agent, ठीक है, plus work done by gravity ठीक है, और नॉर्मल फोर्स तो कोई वर्क करेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि नॉर्मल फोर्स जिन पॉइंट्स पर लग रहा है उन पॉइंट्स वो उस समय के लिए रेस्ट में जब तक नॉर्मल फोर्स उन पर लग रहा है, ठीक है, equal to change in kinetic energy. और फाइनल काइनेटिक एनर्जी को हम क्या लिखेंगे, फाइनल काइनेटिक एनर्जी को हम लिख देंगे half into mass of chain, क्योंकि पूरी की पूरी चेन मोशन में आ चुकी है, और वी स्क्वायर, क्योंकि पूरी की पूरी चेन का हर एक टुकड़ा वी स्पीड से चल रहा है, ठीक है। तो work done by external agent लिखने का एक तरीका क्या हो गया, ठीक है, एक तरीका सही है गलत है वो भी चेक करेंगे। तो ये हो गया है lambda L into V square by two minus work done by gravity. और वर्क डन बाय ग्रेविटी हम कैसे निकालेंगे, वर्क डन बाय ग्रेविटी हम इनिशियल और फाइनल सिचुएशन को देख के निकाल सकते हैं। हमको दिख रहा है कि हमें पूरी चेन, अ, जमीन पे पड़ी हुई है, तो पूरी चेन का सेंटर ऑफ मास हम यहाँ पे मान सकते हैं, इसको हम जीरो हाइट की लोकेशन मान लेते हैं, ठीक है। तो इनिशियल एनर्जी जीरो है, फाइनल एनर्जी में, अ, चेन एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में है, तो इसका जो सेंटर ऑफ मास होगा वो एल बाई टू हाइट पर होगा, यानी कि ग्रेविटी का जो वर्क है वो नेगेटिव आएगा क्योंकि सेंटर ऑफ मास की हाइट बढ़ गई है, ठीक है। और वो कितना होगा मैं यहाँ पे लिख देता हूं, वर्क डन बाय ग्रेविटी जो बनेगा वो बनेगा minus of mass of chain, यानी कि lambda L into G into change in height of centre of mass, यानी कि एल बाई टू। तो ये बन जाएगा minus lambda G L square by two, ठीक है। तो यहाँ पे एक माइनस साइन ऑलरेडी है तो ये प्लस बन जाएगा lambda G L square by two, ठीक है। तो ये बन गया वर्क डन बाय ग्रेविटी। तो टोटल वर्क डन आ गया। अब इसको मैं टाइम से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो इसको अगर मैं टाइम से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है, तो अच्छा एल क्या है, एल को हम, आ, वी इंटू टी लिख सकते हैं। देखो, आ, या चलो हम सीधे टाइम से डिवाइड कर देते हैं, तो lambda L V square by two, ठीक है, plus lambda G L square by two, इसको डिवाइड कर देते हैं टाइम से, टाइम था एल अपॉन वी, तो यहां से देख लो कि क्या एक्सप्रेशन बन रहा है, यहां से बनेगा लैम्डा वी क्यूब, ठीक है, lambda V cube by two, एक एक्सप्रेशन ये बन जाएगा। दूसरा क्या बनेगा, दूसरा बनेगा लैम्डा जी एल, एक एल कैंसिल हो जाएगा, इंटू वी बाय टू, ठीक है। तो एक आंसर ये आ रहा है, ठीक है, ये आंसर तब आ रहा है जब हमने वर्क की कैलकुलेशन इस तरीके से करी, ठीक है। अब अगर हम ऑप्शंस में देखें तो ऑप्शन में ऐसा ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे लैम्डा एल वी स्क्वायर है, ठीक है, तो ये डायमेंशनली इनकरेक्ट हो गया, ठीक है, यहाँ पे वी स्क्वायर की टर्म ही नहीं है, यहाँ पे वी क्यूब वाली टर्म है, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे अगर मान लो बाई टू होता या यहाँ पे अगर बाई टू होता तो हम कहते हैं कि सी या डी ऑप्शन, मतलब वो सेम हो जाता है सी और डी ऑप्शन, ठीक है। पर सवाल ये है कि क्या ये करना सही था, ठीक है, क्या ये करना सही था। Those of you who are thinking कि यहाँ पे ये बिल्कुल सही किया है और इसका आंसर आना चाहिए, तो बच्चों आ, यहाँ पे गलती है, ये, ये करना ठीक नहीं है, <coughs> ठीक है। ये बात ठीक है कि हम ऐसा करेंगे तो आंसर आएगा, बट सवाल ये है कि हमने जो एक्सटर्नल एजेंट की वर्क की कैलकुलेशन करी है उस कैलकुलेशन में फॉल्ट है। फॉल्ट क्या है मैं वो भी बताता हूँ। फॉल्ट यह है कि हमने एनर्जी इक्वेशन लगाई है, हमने वर्क एनर्जी थ्योरम लगाई है, total work done equal to change in kinetic energy. ये इक्वेशन हम तब लगा सकते हैं जब इनिशियल और फाइनल सिचुएशन के बीच में कोई कोलिजन या कोलिजन जैसी सिचुएशन प्रेजेंट क्रिएट ना हो रही हो, ठीक है। सर मुझे तो कोई कोलिजन लग ही नहीं रहा यहाँ पर, मतलब कि कहाँ है कोलिजन, कोई कोलिजन नहीं है, चेन को ऊपर उठा रहे हैं, कोई टक्कर तो हो ही नहीं रही है। तो कोलिजन या कोलिजन जैसी, अब कोलिजन जैसी सिचुएशन का क्या मतलब हुआ भाई, कोलिजन क्या होता है? कोलिजन होता है कि कभी भी एक पार्टिकल मूव कर रहा है और उसके वेलोसिटी में अगर सडन चेंजेस आ गए, ठीक है, तो that is collision, that is equivalent to collision. यानी कि यहां पर एनर्जी इक्वेशन लगाना डूबियस हो जाता है, मतलब कि पता नहीं लगा नहीं लगा, गड़बड़ होने के चांस रहते हैं, ठीक है। तो यहां पे तो ऐसा हो रहा है क्या? वेल, हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। कैसे हो रहा है देखो, किसी भी टाइम पर, किसी भी टाइम पर चेन का कुछ हिस्सा हवा में है, ये है मान लो वीटी लेंथ का टुकड़ा, और इसके dt टाइम के बाद जो लेंथ हवा में आएगी, ठीक है, वो dt मात्रा से बढ़ चुकी होगी, या वीडीटी मात्रा से बढ़ चुकी होगी, ठीक है। तो ये हिस्सा, ठीक है, तो देखो ये जो हिस्सा था ये तो पहले भी मूव कर रहा था, ये अभी भी मूव कर रहा है, लेकिन ये जो एंड में वीडीटी लेंथ ऐड हुई है ये अभी, ठीक है, अभी मतलब dt समय के पहले ये रेस्ट पे थी, ठीक है, और dt समय बीतते ही इसकी वेलोसिटी v हो गई है, v एक फाइनाइट नंबर है, ठीक है। तो ये जो छोटा सा मास था, ठीक है, हम चेन को ऊपर उठाते जा रहे हैं, जैसे जैसे चेन को ऊपर उठाते जा रहे हैं तो हर dt ड्यूरेशन में थोड़ा सा मास है जिसकी वेलोसिटी जीरो से फाइनाइट हो जा रही है dt टाइम के अंदर, जरा से टाइम के अंदर फाइनाइट चेंज इन वेलोसिटी, ठीक है। तो ये तो कोलिजन जैसी सिचुएशन हो गई ना, ठीक है, ये हो गई, हो तो गई कोलिजन जैसी सिचुएशन, समझ में आ रही है बात को, ठीक है। Sudden change in velocity of any mass is, is a collision like situation, ठीक है। तुम इसका उल्टा सोच के देख लो, अगर ये एक्सटर्नल एजेंट इस चेन को जमीन पर डाल रहा होता धीरे धीरे, ठीक है, तो हर एक समय एक मास जो कि सरफेस के जस्ट कांटेक्ट में आने वाला है वो पहले मूव कर रहा होता वी वेलोसिटी से, और सरफेस के कांटेक्ट में आने के बाद उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती। तो ये कोलिजन लाइक सिचुएशन क्रिएट करता है, और इसीलिए ये जो चेन के क्वेश्चन होते हैं ना, चेन का लिफ्टिंग ऑफ द टेबल या उसको टेबल पर पटकना, इसमें वर्क कैलकुलेशन बड़ा ट्रिकी हो जाता है, ठीक है। तो समझने की बात यह है कि इसमें कोलिजन इन्वॉल्व है, इसलिए वर्क एनर्जी थ्योरम को यूज नहीं करना चाहिए। तो सर अगर वर्क एनर्जी थ्योरम को यूज नहीं करना चाहिए तो एग्जैक्टली क्या करना चाहिए फिर, ठीक है, तो क्या करना चाहिए वो मैं करके दिखाता हूं आपको, ठीक है। तो हमें आ, कुछ इस तरह की चीज करनी चाहिए कि ये, ये तो हम यूज करना चाहते हैं, हम ये वर्क कैसे कैलकुलेट करें हम उस पर कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं। तो वर्क कैलकुलेट करने के लिए हम एक जनरल टाइम की बात करते हैं। किसी जनरल टाइम में, ठीक है, किसी जनरल टाइम में क्या सिचुएशन रहेगी, चेन जो है ये नीचे लिपटी हुई है, मतलब पड़ी है, और कुछ चेन की लेंथ हवा में है, ये लेंथ वीटी मान लेते हैं, ये लेंथ वीटी है, और इस समय, इस समय चेन के ऊपर जो फोर्सेस लग रहे हैं, एक एफ फोर्स ऊपर की तरफ लग रहा है, एक ग्राउंड से नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है, एक चेन का खुद का वेट डब्ल्यू। तो these are the forces acting on the chain. सोच के देख लो, इसके अलावा कोई फोर्स नहीं है, एक्सटर्नल एजेंट है, डब्ल्यू है, नॉर्मल है, ठीक है। dt समय के बाद का चित्र बनाते हैं, ये टी समय के बाद का चित्र है, अब dt समय के बाद का चित्र बनाते हैं। तो dt समय के बाद जो चेन हवा में है, ठीक है, जो चेन हवा में है उसकी लेंथ वीडीटी और हो चुकी होगी, वीटी प्लस वीडीटी हो चुकी होगी, ठीक है। फोर्सेस अभी भी मान लेते हैं ये एफ फोर्स है, ठीक है, ये लग रहा होगा, यहां से नॉर्मल फोर्स है, ये लग रहा होगा, और एक डब्ल्यू है। तो इन दोनों को इनिशियल और फाइनल मान के अगर मैं इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन लिखता हूं, इंपल्स मोमेंटम इक्वेशन का मतलब हुआ अपवर्ड को पॉजिटिव मान लेते हैं, तो एफ का इंपल्स एफडीटी है, नॉर्मल का इंपल्स एनडीटी है, ग्रेविटी का इंपल्स है माइनस डब्ल्यू। अच्छा डब्ल्यू कितना है, डब्ल्यू है मास ऑफ चेन, ठीक है, पूरी भाई ऊपर वाले पार्ट पे भी लग रहा है, नीचे वाले पार्ट पे भी लग रहा है, जो पार्ट जमीन पर है क्या उसमें एमजी नहीं लग रहा, उसमें भी लग रहा है, जो हवा में है उसमें भी लग रहा है। तो हम जब एमजी लिखेंगे या जब हम फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी लिखेंगे तो पूरा मास लेंगे, ठीक है। तो एम इंटू जी ये हो गया डब्ल्यू इंटू डी टी, ठीक है, is equals to change in momentum. ये हमने इंपल्स लिखा है, ठीक है, इसको इनिशियल इसको फाइनल मान के हमने इंपल्स लिखा है, impulse equals to change in momentum. तो इस सिचुएशन में जो मूविंग पार्ट है वो ये है, इसमें मूविंग पार्ट ये है, तो जो चेंज इन मोमेंटम है, ठीक है, जैसे, अ, चेंज इन मोमेंटम कितना हुआ, इस वीडीटी मास का जो मोमेंटम है that is the change in momentum, ठीक है, डिफरेंस लेने पे बाकी मोमेंटम तो कैंसिल हो जाएगा। तो इस वीडीटी लेंथ का जो मास है लैम्डा इंटू वीडीटी, ये हो गया मास, ठीक है, इंटू वेलोसिटी, ये हो गया चेंज इन मोमेंटम, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं, हम एफ की वैल्यू, मतलब मैं क्या कोशिश कर रहा हूं, मैं ना एफ को पता लगाने की कोशिश कर रहा हूं, where F is the external agent, ठीक है। तो देखो dt, dt, dt और dt ये सब कट गया, तो एफ की जो वैल्यू आ रही है यहां से, एफ की वैल्यू कितनी आ रही है, ये आ रही है lambda v square, lambda v square plus lambda L G minus N, ठीक है, ये वैल्यू आ रही है। अब सोचने की बात यह है कि एन क्या होगा, ठीक है। तो देखो यहां पे हम ये एक अजम्पशन ले सकते हैं कि ये जो एन है ये जमीन पे पड़े टुकड़े का वेट होगा, ये जो एन होगा ये जमीन पे पड़े टुकड़े का वेट होगा, यानी कि एन कितना होना चाहिए, यहाँ पे हमारे पास जगह है तो यहाँ पे करते हैं, ठीक है। हमने एफ को लिख दिया था, एफ को लिख दिया था लैम्डा वी स्क्वायर, ठीक है, lambda v square plus lambda L G minus N, ठीक है, यही था। और एन को हम क्या लिखना चाहते हैं, एन को हम लिखना चाहते हैं जमीन पे जो टुकड़ा पड़ा है, जमीन पे कितना टुकड़ा पड़ा है, तो lambda into L minus V T, ये देखो L minus V T length जमीन पे पड़ी है, वीटी लेंथ हवा में है, ठीक है, तो ये मास हो गया इंटू जी, ठीक है। तो एन की वैल्यू को अब यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो ये एफ कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा lambda v square plus lambda L G minus lambda L minus V T into G. तो यहां से कितना बन गया, यहां से बन गया लैम्डा वी स्क्वायर, ठीक है, lambda L G lambda L G cancel हो जाएगा, plus lambda V T into G, ठीक है। तो नोटिस करो कि ये जो फोर्स है ये कांस्टेंट नहीं है, टाइम के साथ इंक्रीजिंग, अ, फोर्स आया है, और इसकी जो पावर है, इसकी जो इंस्टेंटेनियस पावर है, instantaneous power F dot V हो जाएगी, फोर्स भी ऊपर है, वेलोसिटी भी ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस जीरो भी लिख देता हूं मैं ताकि आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाए, ठीक है। तो ये कितना हुआ, तो ये जो इंस्टेंटेनियस पावर है, ठीक है, ये हो गई एफ डॉट वी, यानी कि lambda v cube plus lambda v square into T into G, ठीक है। और अब अगर मुझे एक्सटर्नल एजेंट का वर्क निकालना है तो वो हो जाएगा ये जो इंस्टेंटेनियस पावर है इसको टाइम के साथ मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट कर दो जीरो से कैपिटल टी तक, where capital T is the time जो कि ऊपर उठने में लगा है। तो ये कितना हो गया, देखो इस इंटीग्रल को अगर मैं पूरा करता हूं, ठीक है, I am pretty sure कि आप लोग इंटीग्रल खुद कर रहे हैं, तो lambda v cube into T आ जाएगा और इधर आ जाएगा lambda v square g upon two into T square. Check कर लो, टी डी टी का integration T square by two हो जाएगा, ठीक है। अब टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू मत डालो, हमें अभी चाहिए एवरेज पावर, तो एवरेज पावर हो जाएगा W external divided by T. तो ये अगर मैं करता हूं तो वैल्यू आ गई लैम्डा वी क्यूब प्लस, अब टी से डिवाइड करने का मतलब lambda v square g बाई टू, एक टी भी आएगा और इस टी को हम रिप्लेस कर देते हैं क्योंकि ऑप्शन में टी कहीं पे भी नहीं था, तो इस टी को मैं रिप्लेस कर देता हूँ, ठीक है, इस टी को मैं रिप्लेस कर देता हूँ किससे, इसको मैं रिप्लेस कर देता हूँ एल बाई वी से, तो ये we cancel होकर यहाँ पे स्क्वायर हट जाएगा, ठीक है, तो ये हमारा आंसर बनेगा। और नोटिस करो ये उस आंसर से डिफरेंट है जो कि हमने वर्क की जो दूसरे तरह की कैलकुलेशन होती है उससे करी थी, ठीक है, उससे एवरेज पावर कम आ रही थी, इससे एवरेज पावर ज्यादा आ रही है, ठीक है, उस समय यहाँ पे बाई टू भी आ रहा था, यानी कि इस केस में एक्सटर्नल एजेंट ने ज्यादा पावर दी है, या यूँ कह लो कि ज्यादा वर्क किया है, ठीक है, तो ज्यादा वर्क किया है लेकिन एनर्जी, एनर्जी गई कहां, एक्सटर्नल एजेंट ने ज्यादा वर्क कर दिया लेकिन एनर्जी तो काइनेटिक की फॉर्म में ही है, ग्रेविटी की फॉर्म में ही है, तो हमारे पहले मेथड में हमने जो एनर्जी कैलकुलेट करी थी वो इससे डिफरेंट थी, तो ये डिफरेंस आया कहां, कहां गया, बाकी बाकी हीट में गया है, ठीक है, क्योंकि कोलिजन जैसी सिचुएशन अराइज हो रही है तो हीट भी तो प्रोड्यूस होनी चाहिए, लॉस ऑफ एनर्जी तो होना चाहिए। तो यहां से दिख रहा है कि एक्सटर्नल एजेंट ने वर्क ज्यादा किया है, ठीक है, सिस्टम के पास जो काइनेटिक प्लस पोटेंशियल का सम है वो इससे कम है, क्यों कम है, क्योंकि एनर्जी लॉस हुआ होगा, ठीक है, तो देयरफॉर आप सब देख सकते हैं कि इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, ठीक है, which is lambda V cube plus lambda L V G by two. Guys, इस क्वेश्चन से मैंने कोशिश करी है एक ऐसे सटल पॉइंट को कवर करने की जो बहुत सारे स्टूडेंट्स और टीचर्स दोनों मिस कर जाते हैं इस क्वेश्चन के सोल्यूशन में, ठीक है। बहुत बार आपको जो सोल्यूशन दिया जाएगा वो पहले वाला जो मैंने सोल्यूशन बता दिया था वो दिया जाएगा, लेकिन बच्चों वो गलत होता है, ठीक है। तो with this I hope you enjoyed this question and we will now move to the next question. Next question है टू सॉलिड, तो इसमें सेंटर ऑफ मास निकालने का क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है गाइस, मतलब है सेंटर ऑफ मास निकालने का क्वेश्चन, सारे बच्चे मान के चलते हैं कि आसान होगा, लेकिन ठीक है देख लेते हैं, अगर आसान है तो आप खुद इसका आंसर सही तरीके से निकालिए, खुद निकालिए, ठीक है। पॉज कर दीजिए वीडियो को, सॉल्व करिए and then attempt this question again and I will tell you how to do this question, ठीक है। तो इसमें रखा है there are two solid hemispheres of radius r and r by two with centres O and O prime respectively, ठीक है, as shown in the figure. The density of the bigger sphere is rho and that of the smaller sphere is 2 rho, ठीक है, ठीक है। Taking the centre of the bigger sphere is at the origin and the distance between the centre of the two O O prime is r by 10, ठीक है। Uh, taking the center of the bigger sphere as the origin at the origin and the distance between the centers, uh, find the coordinates of the center. तो हमको दोनों कोऑर्डिनेट निकालने हैं क्योंकि ऑप्शन में मुझे x और y दोनों कोऑर्डिनेट दिख रहे हैं, ठीक है। तो सिचुएशन क्या है पहले मैं उसको ड्रॉ कर लेता हूँ, यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है, लेकिन मैं एक काम करता हूँ, चलो इसको थोड़ा सा बड़ा ड्रॉ कर लेते हैं, यहीं पर ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो एक हेमिस्फेयर है, ठीक है, जिसकी डेंसिटी रो है, ठीक है, बड़े वाले की रो है, ठीक है, और एक छोटा हेमिस्फेयर पहले अलग बनाते हैं, दूर दूर बनाते हैं इनको, ठीक है, बाद में एक जगह पे बना देंगे। तो इसकी डेंसिटी 2 रो है और इसका जो रेडियस है वो आर बाई टू है और इसका जो रेडियस है वो आर है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले तो ना मैं, मेरे मन में आ रहा है कि मैं इनके मास रेशियो की बात पहले कर लूं, ठीक है। तो मास रेशियो की बात अगर करनी है, ठीक है, तो देखो हम प्रॉपरली कैलकुलेट करके तो कर ही सकते हैं, लेकिन मेरे को एक चीज समझ में आ रही है कि सपोज इसका इसका रेडियस आर होता और इसका रेडियस आर बाई टू होता, तो इसका मास अगर मैं एम लेता तो इसका मास एम बाई एट हो जाता। ये देखो अग्री कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। अगर डेंसिटी सेम होती तो सेम डेंसिटी होने पर, ठीक है, रेडियस का रेशियो अगर हाफ है तो मास का रेशियो उसका क्यूब हो जाएगा।
ठीक है, ये तो तब होता है जब डेंसिटी सेम होती है। अब लेकिन डेंसिटी इसकी रो है और इसकी डबल है, तो यानी कि इसका मास मैं डबल कर देता हूं, तो यहां से देखो मुझे पता, ऑफकोर्स ऑफकोर्स हम प्रॉपर कैलकुलेशन करके लिख सकते हैं, लेकिन मैं तुम्हें वैसे सोचना बता रहा हूं जिस तरीके से तुम एग्जाम में अपना समय बचा सकते हो। तो इसका मास अगर मैं एम ले लेता हूं तो इसका मास एम बाय फोर हो गया, चलो ये अच्छी बात है। अब एक दूसरे बारे में बात करते हैं। दूसरी चीज ये है कि क्या हमें हेमिस्फीयर के सेंटर ऑफ मास की लोकेशंस पता होती है। ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है जो आपको याद होना चाहिए, अगर आपको याद नहीं है तो ये क्वेश्चन आप नहीं कर सकते। तो एक सॉलिड हेमिस्फीयर का जो सेंटर ऑफ मास होता है तो उसकी सिमेट्री लाइन पे होता है और वो सेंटर से three R by eight distance पे होता है, ठीक है। तो इसका भी यहां से three R by eight distance पे होगा, लेकिन ये आर छोटा वाला यूज होगा, इसका खुद का रेडियस यूज होगा, तो आर की जगह पे आर बाई टू, तो ये हो जाएगा थ्री आर बाई सिक्सटीन पर, ठीक है। तो ये चीजें हमें पता लग गई हैं। अब गिवन क्वेश्चन के अनुसार, गिवन क्वेश्चन ये कह रहा है कि भाई आप क्या करें, आप ओरिजिन ले ले इसी पॉइंट को। तो अगर मैं इसको ओरिजिन ले लेता हूं, इसको एक्स एक्सिस और इसको वाई एक्सिस ले लेता हूं अगर मैं, तो ये जो मास है, कौन सा मास, एम मास जो है, इस एम मास के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे zero comma three R by eight. I hope you agree with me, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे zero comma R by eight, ठीक है। और जो दूसरा वाला हेमिस्फीयर है, देखो इन दोनों के सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में था, वो आर बाई टेन बता रखा था, ठीक है। तो अब तुम इमेजिन करो इसको हम यहाँ पे रख रहे हैं, जिससे कि ये वाला जो पॉइंट है ये यहाँ पर है और ये डिस्टेंस आर बाई टेन है, ठीक है। तो यानी कि ये जो एम बाई फोर मास है, इसका जो कोऑर्डिनेट है, एक्स कोऑर्डिनेट, वो है माइनस आर बाई टेन, ठीक है। इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है माइनस आर बाई टेन और इसका जो वाई कोऑर्डिनेट है वो हो जाएगा minus three R by sixteen, ठीक है। तो हमको, हम क्या कर सकते हैं, हम इन हेमिस्फेयर्स को रिप्लेस कर सकते हैं दो पार्टिकल्स के साथ, ठीक है, जिनका मास एम और एम बाई फोर होगा। एम मास के पार्टिकल को इस कोऑर्डिनेट पे मानेंगे, एम बाई फोर मास के पार्टिकल को इस कोऑर्डिनेट पे मानेंगे। तो हमने अब इस सिस्टम को टू पार्टिकल सिस्टम में कन्वर्ट कर दिया है और अब हम इस टू पार्टिकल सिस्टम का सेंटर ऑफ मास बहुत ही रेडिली निकाल सकते हैं। तो ये हम करते हैं। मैं यहाँ पे एक बार इंफॉर्मेशन वापस लिख देता हूँ। एम मास का जो कोऑर्डिनेट था वो zero comma three R by eight था, ठीक है, और एम बाई फोर का जो कोऑर्डिनेट था ये minus R by ten comma minus three R by sixteen था, ठीक है। तो अगर मैं एक्स सी एम निकालने की बात कर रहा हूं, इसका फॉर्मूला होता है M one X one plus M two X two divided by total mass M one plus M two. तो ये कैलकुलेशन को एग्जीक्यूट करते हैं। एम वन हो जाएगा एम, एक्स वन हो जाएगा जीरो, एम टू हो जाएगा एम बाई फोर और एक्स टू हो जाएगा माइनस आर बाई टेन, ठीक है। टोटल मास जब हम करेंगे तो M plus M by four में डायरेक्टली फाइव एम बाई फोर लिख देता हूं। तो कैलकुलेशन करने पे देखो ये एम बाई फोर, ये एम बाई फोर मैं कैंसिल कर दूंगा तो माइनस आर बाई फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है, एग्जाम में अगर मुझे करना होगा तो पहले मैं जाके चेक करूंगा कि कितने ऑप्शंस में माइनस आर बाई फिफ्टी है एक्स कोऑर्डिनेट में, ठीक है। ये एलिमिनेट हो गया, ये नहीं हो सकता क्योंकि माइनस आर बाई थर्टी है, ये नहीं हो सकता क्योंकि माइनस आर बाई थर्टी है, तो माइनस आर बाई फिफ्टी तो ए या सी में से ही आंसर होगा। सपोज इन दोनों में से भी अगर एक एलिमिनेट हो जाता तो एग्जाम में तो कम से कम मैं वाई कोऑर्डिनेट निकालने की जहमत नहीं उठाता, ठीक है। अभी तो लेकिन हुआ नहीं है तो हमें फर्दर कैलकुलेशन करनी चाहिए। मैं देख रहा हूं कि क्या मैं ऑब्जर्व करके वाई कोऑर्डिनेट पता लगा लूं, तो नहीं लग रहा है पता, सॉल्व ही करना पड़ेगा। तो कोई बात नहीं, सॉल्व करने को बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। हमने एक्स कोऑर्डिनेट तो पता लगा ही लिया है, वाई कोऑर्डिनेट भी पता लगा लेते हैं। तो वाई सी एम जो होगा, अगेन सेम फॉर्मूला, ठीक है, लिख देता हूं, M one Y one plus M two Y two divided by M one plus M two करेंगे। एम वन हो जाएगा जीरो, वाई कोऑर्डिनेट इसका है थ्री, सॉरी जीरो नहीं, एम, ठीक है, ये हो जाएगा m three R by eight plus m by four into into minus three R by sixteen divided by total mass वापस से एम बाय फोर आ जाएगा। तो ये कितना बना, अब जैसे मुझे यहाँ से दिख रहा है कि आ, एम को कैंसिल कर देते हैं, ठीक है, एम को हटा देते हैं ताकि हमें कम लिखना पड़े, और हम अब एक काम कर सकते हैं, हम थ्री आर को कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है, थ्री आर को कॉमन निकाल लेते हैं, तो यहाँ और एक और काम करते हैं, न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई कर देते हैं सिक्सटी फोर से और डिनोमिनेटर को भी मल्टीप्लाई कर देते हैं सिक्सटी फोर से, इस फाइव को भी बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। तो थ्री आर में कॉमन निकाल चुका हूँ, उस पर सर्कल बना देता हूँ, फाइव में कॉमन बाहर निकाल चुका हूँ, सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ बचेगा एट, ठीक है, और यहाँ पे सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो बचेगा माइनस वन, ठीक है। न्यूमरेटर के अंदर सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो बचेगा सिक्सटीन, ठीक है। तो ये कितना हो गया, तो ये हो गया three R into seven, three R into seven divided by eighty, ठीक है, तो ये हो गया twenty one R by eighty. तो ऐसा ऑप्शन था मेरे ख्याल से एक, ठीक है, ऑप्शन ए में twenty one R by eighty है, तो सी गलत हो गया है, तो ऑप्शन ए जो होगा वो सही ऑप्शन होगा, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं, option A is the right one. तो बच्चों था ये क्वेश्चन सीधा साधा, लेकिन इस क्वेश्चन में एरर करने की बहुत गुंजाइश थी, मतलब कहां कहां पे एरर हो सकता था, मास रेशियो आपने गलत ले लिया होता तो गड़बड़ हो जाती, फिर एक्स वन वाई वन को विद साइन लिखने में गड़बड़ होने के चांस है, और उसके अलावा there was a bit of calculation involve, तो कैलकुलेशन जहां पे इन्वॉल्व होती है वहां पे गलती के चांस रहते ही हैं, ठीक है। तो ये हो गया सेंटर ऑफ मास कैलकुलेट करने पर क्वेश्चन। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले मैं स्क्रीन से बाहर चला जाता हूं, आप लोग देख लीजिए क्वेश्चन को, अटेम्प्ट कर लीजिए, ठीक है, पॉज कर दीजिए वीडियो और अटेम्प्ट कर लीजिए, और उम्मीद है कि आप लोगों ने कर लिया होगा। Now let me tell you how to do this. A small ball of mass m is placed in a circular tube of mass m radius in a gravity. तो ग्रेविटी फ्री है, ग्रेविटी फ्री का मतलब हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ने अपना मीनिंग लूज कर दिया। हम किसी को भी हॉरिजॉन्टल नहीं कहेंगे, किसी को भी वर्टिकल नहीं कहेंगे, इन बातों का कोई अर्थ नहीं है अब, ठीक है। Friction is absent between the tube and the ball, ठीक है भाई, दोनों के बीच में फ्रिक्शन भी नहीं है, बहुत अच्छी बात है। Ball is given a velocity v naught shown in the figure, then answer the following question. Normal force between the tube and the ball, ठीक है। तो ये जो कैपिटल एम है इसका मास हमें टू एम मान लेना है, अच्छी बात है, ठीक है, कैपिटल एम इज टू एम, ठीक है। Then at the time of projection, तो हमने इस बॉल को हिट करा है और अब क्या होगा हमें ये जज करना है। तो गाइस अगेन बहुत बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है ये। ज्यादातर बच्चे इसमें क्या गलती करते हैं, वो कहते हैं कि हाँ भाई हमने इसको वी नॉट वेलोसिटी से हिट कर दिया है और ये बॉल ट्यूब के अंदर चलना स्टार्ट करेगी, यानी कि बॉल का इस समय जो इसकी ट्रैजेक्टरी बनेगी उसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो आर के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे गलती है बच्चों, ये ये नहीं होगा। मतलब जैसे बच्चे इसका जनरली कैसे आंसर करते हैं कि यहाँ पे नॉर्मल फोर्स लग जाएगा, इस नॉर्मल फोर्स की वजह से ये वी नॉट स्पीड से जा रही है आर रेडियस के सर्कल में, तो n equal to m v naught square by r कर देते हैं, लेकिन वो गड़बड़ है, ठीक है, वो गड़बड़ है, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो क्या गड़बड़ है मैं वो बताता हूँ इसके अंदर, मतलब इसके अंदर तुम्हें थोड़ा सा इमेजिन करना पड़ेगा कि हो क्या रहा है, ठीक है। जब तुमने इसको वी नॉट स्पीड दी है और इस रिंग का सेंटर ऑफ मास इसके सेंटर पे, इसके पास कोई वेलोसिटी नहीं है, तो इनका जो सेंटर ऑफ मास है, इस पार्टिकल और रिंग का सेंटर ऑफ मास जो कि रिंग के क्लोजर होगा, कितना होगा वो मैं बता देता हूँ। इसको हम टू एम मास का पार्टिकल मान लेंगे तो ये डिस्टेंस आर बाई थ्री होगा, ठीक है, ये आर बाई थ्री होगा और ये टू आर बाई थ्री होगा, ठीक है। तो सेंटर ऑफ मास के पास इस समय वेलोसिटी है, ठीक है, और ये वेलोसिटी कितनी है, ये वेलोसिटी हो जाएगी m v naught divided by total mass, तो ये वी नॉट बाई थ्री हो जाएगी, समझ आ रहा है, ठीक है। मतलब कि हमने जब इसको वी नॉट वेलोसिटी दी है तो centre of mass v naught by three speed से ऊपर जाना स्टार्ट कर देगा और फिर ये लगातार ऊपर जाएगा because there is no external force, ठीक है। यानी कि हो ये रहा है, एक्चुअल में सिचुएशन ये है कि ये पॉइंट अपना सीधी लाइन में जा रहा है, ठीक है, और ये सेंटर भी इसके अबाउट घूमना स्टार्ट कर देगा और ये पार्टिकल भी इसके अबाउट घूमना स्टार्ट कर देगा, समझ आ रहा है। यानी कि पार्टिकल की ट्रैजेक्टरी कुछ ऐसी होने वाली है, ठीक है, और इस सेंटर की, इसके डिस्क के सेंटर की या रिंग के सेंटर की, ठीक है, उसकी ट्रैजेक्टरी कुछ ऐसे होने वाली है, ठीक है, समझ में आ रहा है ये, मतलब ये एक डबल स्टार सिस्टम की तरह मूव करेगा, समझ आ रहा है। तो इस सिस्टम को ऑब्जर्व करने का जो बेस्ट तरीका है वो ये है कि हम सेंटर ऑफ मास पे जाके बैठ जाए, ठीक है। तो जब हम सेंटर ऑफ मास पे जाके बैठेंगे, ठीक है, जैसे ये एम मास का पार्टिकल है, यहाँ पे भी मैं टू एम मास का पार्टिकल बना देता हूँ जो रिंग के सेंटर को डिपिक्ट कर रहा है। तो हम सेंटर ऑफ मास पे जाके अगर बैठ जाएँगे तो हमको ये दिखाई देगा, हमको ये दिखाई देगा कि ये पार्टिकल एक सर्कल में चल रहा है जिसका रेडियस है टू आर बाई थ्री, ठीक है, जिसका रेडियस है टू आर बाई थ्री, और जो छोटा, अ, अ, जो हैवियर पार्टिकल है, ठीक है, जो हैवियर पार्टिकल है वो भी एक सर्कल में चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैंने थोड़ी गड़बड़ कर दी है, गड़बड़ फिगर बनाने में हो गई है, इसका जो सेंटर होना चाहिए, ठीक है, ये इसके अबाउट ऐसे, मतलब कि this should be the centre two R by three, ठीक है, ठीक है। तो ये जो टू एम मास का पार्टिकल है, ये टू एम मास का पार्टिकल जो है ये सर्कल में चलेगा और इस सर्कल का रेडियस होगा आर बाई थ्री। तो अब, अब हम जिस फ्रेम में बैठे हैं सेंटर ऑफ मास फ्रेम में, क्या वो इनर्शियल फ्रेम है? बिल्कुल, क्योंकि सेंटर ऑफ मास स्ट्रेट लाइन में जा रहा है कांस्टेंट स्पीड के साथ, तो ये नॉन एक्सेलरेटेड फ्रेम हुआ, यानी कि इनर्शियल फ्रेम हुआ, तो हमें स्यूडो फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है। तो इस फ्रेम में बैठ के तुम क्या कहोगे कि भाई ये स्मॉल एम जो है ये तो एक सर्कल में जा रहा है, ठीक है, और ये सर्कल में जा रहा है और इसकी स्पीड कितनी है, इसकी स्पीड है two v naught by three, ठीक है। टू वी नॉट बाई थ्री क्यों? क्योंकि हम सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में चेक करेंगे। तो सेंटर ऑफ मास की खुद की वेलोसिटी कितनी थी, ठीक है, हमने क्या फिगर आउट किया था कि ये वी नॉट से जा रहा था और centre of mass v naught से जा रहा था, ये रेस्ट पे था। तो सेंटर ऑफ मास फ्रेम में, सॉरी ये वी नॉट बाई थ्री से जा रहा था, तो सेंटर ऑफ मास फ्रेम में जब तुम जाओगे तो इसको रेस्ट पे मान लोगे और इसकी वेलोसिटी में से ये माइनस करोगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा two v naught by three, और इसकी वेलोसिटी यानी कि जीरो, जीरो में से इसको माइनस करोगे तो इसकी नीचे की तरफ आ जाएगी, ठीक है। तो ये टी इक्वल टू जीरो वाली सिचुएशन है, ठीक है। तो कमिंग बैक, तो इस पार्टिकल की speed two v naught by three centre of mass frame से नजर आएगी। क्यों नजर आएगी वो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन करा है, ठीक है। तो वेलोसिटी इतनी नजर आएगी, radius two R by three है, ठीक है। तो अब हम कहेंगे कि जो नॉर्मल फोर्स है वो होगा m into two v naught by three का square upon radius which is two R by three. तो यहां से आंसर आ जाएगा two m v naught square by three R, ठीक है। तो लॉजिक देखो बच्चों किस तरह से, मतलब इस क्वेश्चन को समझने के लिए ये इमेजिनेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी कि जब हम इसको वी नॉट देंगे तो उसके बाद सब्सीक्वेंट मोशन कैसा होगा। अगर आप ये इमेजिन कर सकते हो तो you can get this question right, अगर आप इमेजिन नहीं कर पा रहे हो तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी इन क्वेश्चंस को सही करने में, ठीक है।
तो two m v naught square by three r will be the right answer. और बच्चों, अब ये बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, अभी जो हमने क्वेश्चन करा है उसी के जैसा क्वेश्चन है। तो आइडियली तो आपको अब वीडियो पॉज करके ये क्वेश्चन खुद ट्राई करना चाहिए, एंड मुझे बड़ी खुशी होगी अगर आप ये क्वेश्चन खुद सही कर पाते हैं तो। ठीक है, मैं फ्रेम से बाहर हो जाता हूँ, आप प्लीज इसको अटेम्प्ट करिए, ठीक है, and then continue the video, let's see whether you got this right और नॉट। तो ये कह रहा है the figure shows a block of mass m, uh, equal to 2m having a spherical smooth cavity of radius r placed on a smooth horizontal surface. There is a small ball of mass m, uh, ठीक है, uh, at an instant vertically downward the velocity with respect to the block at this instant. तो बच्चों सेम, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है कि इसका जो मास है वो 2m है, हमने इसको एक डाउनवर्ड वेलोसिटी v दे दी है, ठीक है, इसको डाउनवर्ड वेलोसिटी v दे दी है। नॉर्मल रिएक्शन, अब इसी इंस्टेंट की बात की गई है, इसी इंस्टेंट की बात की गई है, ठीक है। तो नॉर्मल रिएक्शन अब इसमें होगा क्या कि हमने इसको नॉर्मल नीचे की तरफ वेलोसिटी दी है, ठीक है, आ, तो इन दोनों के बीच में नॉर्मल फोर्स डेवलप होगा, होगा ना, क्योंकि ये सीधा जाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये वाली सरफेस ऐसे है तो ये अपने अंदर घुसने तो देगी नहीं इसको, ठीक है। तो यहाँ पे इनके बीच में नॉर्मल फोर्स, एक्चुअली पिछले जैसा नहीं है, ये थोड़ा सा डिफरेंट है पिछले क्वेश्चन से, तो इनके बीच में नॉर्मल फोर्स डेवलप हो जाएगा, ठीक है। तो इनमें अगर नॉर्मल फोर्स डेवलप होगा तो वो नॉर्मल फोर्स जैसे वेज के ऊपर इधर एक्ट करेगा और इसके ऊपर इधर एक्ट करेगा। क्वेश्चन हमसे इसी नॉर्मल की वैल्यू को निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक है। The normal reaction on the block by the block, ठीक है, the acceleration of the block with respect to the ground, the acceleration of the block with respect to, तो एक्सेलरेशन, तो देखो हो क्या रहा है, इसको हमने नीचे की तरफ वेलोसिटी दी वी, ठीक है, इसको नीचे की तरफ वेलोसिटी दी वी, ये ब्लॉक नीचे की तरफ हमने इसको वेलोसिटी दी थी, इसके ऊपर एक नॉर्मल फोर्स डेवलप होगा, लेकिन क्या ये नॉर्मल फोर्स ब्लॉक को एकदम से वी स्पीड दे देगा? नो, क्योंकि ये इंपल्सिव नहीं है, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि ब्लॉक के पास एकदम से वेलोसिटी आ जाएगी, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी ब्लॉक की जीरो है, ठीक है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी ब्लॉक की जीरो है। अब देखो हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि जो ब्लॉक है, ठीक है, उसके ऊपर एक नॉर्मल फोर्स लगा और उसके अलावा जो फोर्सेस है वो वर्टिकल है, तो इसका एक्सेलरेशन इधर ए मान लेते हैं और हम इक्वेशन लिख सकते हैं n is equals to capital M into A, यानी कि टू एम इंटू ए। देखो यहाँ तक आ रहा है समझ में, ठीक है। अब हम कहेंगे कि पार्टिकल को ऑब्जर्व करने के लिए मैं ब्लॉक पे जाके बैठ गया, मतलब कि ये ब्लॉक है, ठीक है, मैं पार्टिकल को ऑब्जर्व करना चाहता हूं, ठीक है, मैं पार्टिकल को ऑब्जर्व करना चाहता हूं और इसके लिए मैं ब्लॉक पे बैठा हुआ हूं। तो अगर मैं ब्लॉक पे बैठा हुआ हूं तो मैं एक नॉन इनर्शियल फ्रेम में बैठा हुआ हूं, इसलिए जब मैं पार्टिकल का एफबीडी बनाऊंगा तो उसके ऊपर मैं एक नॉर्मल ड्रॉ करूंगा जो इसका रिएक्शन है, उसके ऊपर मैं एक सीडो फोर्स ड्रॉ करूंगा जो कि एम ए हो जाएगा, एक एम जी ड्रॉ करूंगा, बस यही फोर्स ड्रॉ करूंगा मैं। और इस ब्लॉक पे बैठ के मुझे क्या दिखाई दे रहा है, मुझे दिखाई दे रहा है कि इसकी स्पीड we downward है। रिमेंबर ब्लॉक की इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, क्योंकि ब्लॉक की इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी इसलिए ब्लॉक के रेस्पेक्ट में इस पार्टिकल की वही वेलोसिटी होगी जो ग्राउंड फ्रेम में थी, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं कि भाई ये we speed से नीचे जा रहा है, ये सर्कुलर ट्रैक पे चल रहा है, ठीक है। अब देखो इस फ्रेम में ये सर्कुलर ट्रैक नजर आएगा, ठीक है। तो हम कहेंगे कि n प्लस एम ए जो है ये m v square by r होना चाहिए, ठीक है, और एन की वैल्यू टू एम है, तो थ्री एम ए जो है ये M V square by R होना चाहिए, ठीक है, यानी कि जो ये एक्सेलरेशन है ये V square by three R होना चाहिए, ठीक है। तो वेज का एक्सेलरेशन आ गया, ठीक है। तो अब हम नॉर्मल फोर्स की बात कर सकते हैं। जैसे नॉर्मल फोर्स कितना था, टू एम ए था, तो ये हो जाएगा two into M into V square by three R. तो हमने नॉर्मल फोर्स निकाल लिया, बाकी ऑप्शन भी चेक कर लेते हैं। Normal reaction by ball on the block, ठीक है, तो ये ऑप्शन सही लग रहा है ए और बी में से। तो acceleration of the block with respect to ground, यानी कि ए की बात हो रही है, तो ये ऑप्शन ठीक लग रहा है फिर। तो बी और सी जो है they are the right option here, ठीक है बच्चों। तो देखो किस तरीके से ये क्वेश्चंस ज्यादातर जनता गलत करती है एग्जाम में, ज्यादातर जनता इन क्वेश्चंस को गलत करती है। आप प्लीज नोटिस करिए कि मैं किस तरह से इन क्वेश्चंस को कर रहा हूँ, ठीक है। क्या ये क्वेश्चन समझना आसान है? नहीं, क्योंकि ये JEE Advance लेवल के क्वेश्चन है गाइस, ठीक है। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि आप में से बहुत सारे बच्चे जिन्होंने शायद उतनी डीप लेवल पे तैयारी नहीं करी जितनी IIT JEE Advance के लिए चाहिए होती है, उनको ये क्वेश्चन समझने में डिफिकल्टी होगी, ठीक है। लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूँ कि डिफिकल्टी होने का कारण ये नहीं है कि मैं ढंग से नहीं समझा रहा हूँ, डिफिकल्टी होने का कारण ये है कि ये कठिन है, ठीक है। मतलब एक कोच एक गाइड क्या कर सकता है आपके लिए, मतलब कि एक कोच एक गाइड एक टीचर, अगर उसको आपको एक पहाड़ पे चढ़ना सिखाना है तो वो उस पहाड़ पे चढ़ने की टेक्निक्स आपको बता सकते हैं, जो कठिन रास्ते हैं उन पे कैसे चलना है वो आपको सिखा सकते हैं, वो पहाड़ की ऊंचाई को कम नहीं कर सकते, राइट। तो एडवांस अगर डिफिकल्ट एग्जाम है और उसमें डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं तो उन क्वेश्चंस का नेचर मैं आपके लिए आसान नहीं बना सकता हूँ, मैं ये सिखा सकता हूँ आपको कि आपको उन क्वेश्चन को टैकल कैसे करना है, मैं जो कि अभी करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है बच्चों। तो अब आते हैं इस सेशन के फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर। इसमें अगेन मैं एक बार फ्रेम से हट जाता हूं एंड आप देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है, ठीक है। <clears throat> पढ़ते हैं क्वेश्चन को। Block of mass is pushed towards a movable wedge, तो ये वेज मूव कर सकता है, ठीक है, and height h with a velocity u, all the surfaces are smooth, the minimum value of u for which the block will reach the top of the wedges. ये क्यों लिखा है ये जो लास्ट लाइन है, assume no loss of energy as the block climbs up the wedge. इसको समझते हैं। नॉर्मली आप क्या इमेजिन करेंगे कि ये ब्लॉक यहाँ से आ रहा है, यू स्पीड से आ रहा है, और फिर ये इस वेज के ऊपर चढ़ गया, और जब ये इस वेज के ऊपर चढ़ा, ठीक है, ये इस वेज के ऊपर चढ़ा तो मान लेते हैं इसकी, इसकी जो वेलोसिटी थी अभी भी यूं ही मान लेंगे हम कि ये चढ़ गया ऊपर और ये अभी चलना स्टार्ट करेगा, अभी रेस्ट में भी चलना स्टार्ट करेगा। यहाँ पर एक गड़बड़ है, गड़बड़ ये है कि चढ़ने के ठीक पहले ये हॉरिजॉन्टली जा रहा था, ठीक है, और चढ़ने के बाद इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई है। ऑल्दो मैं इसकी स्पीड में चेंज नहीं मान रहा हूँ, तो ये इधर जाते जाते अचानक से ऐसे जाने लगा, ठीक है, ऐसे जा रहा था और फिर ऐसे जाने लगा। तो क्या ये सडन चेंज इन वेलोसिटी नहीं है? वेलोसिटी वेक्टर पहले इधर था, फिर अचानक से ऐसे हो गया एकदम dt टाइम के अंदर, ठीक है। तो is it not a sudden change in velocity, ठीक है, and sudden changes in velocity are equal to collision. मतलब कि ये अगर यहाँ पे आके ऐसे एकदम से टेढ़ा चल, तो यहाँ पे एनर्जी लॉस होने के चांसेस हैं, यानी कि हम एनर्जी इक्वेशन नहीं लगा पाएंगे, ठीक है। तो या यूं कह लो कि ऊपर चढ़ता है तो ये यू स्पीड से ऊपर नहीं चढ़ता है, क्योंकि यू स्पीड से ऊपर चढ़ने का मतलब हुआ कि कोई एनर्जी लॉस हुआ ही नहीं है, तो ऊपर चढ़ने पे इसकी स्पीड में चेंज आ जाता है, ठीक है।
ये भी हो सकता है कि यहाँ पे आके बाउंस हो जाए, ठीक है। आपने देखा होगा जैसे एक क्रिकेट बॉल रोप से भिड़ के बाउंस हो जाती है, तो ये यहाँ पे आके इससे टकरा के कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि ये यहाँ से यू बाउंस भी हो सकता है, ये यहाँ से आके ऐसे जा सकता है प्रोजेक्टाइल की तरह, ठीक है। तो, तो यहाँ पे एनर्जी लॉस के चांस है, लेकिन क्वेश्चन को आसान बनाने के लिए बोल दिया गया कि एनर्जी लॉस को इग्नोर कर दो, ठीक है। क्या हम यहाँ पे एनर्जी लॉस को इग्नोर प्रैक्टिकली करवा सकते हैं? बिल्कुल। प्रैक्टिकली कराने के लिए आपको यहाँ पे सरफेस को हल्का सा कर्व्ड बनाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो सडन चेंज इन स्लोप है, नोटिस करो अभी यहाँ पे जो स्लोप है में चेंज है वो सडन है, एकदम से स्लोप चेंज हो रही है, आपको इसको ग्रेजुअल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप प्रैक्टिकली एनर्जी लॉस को अवॉइड करना चाहते हो तो, यानी कि हमें इस सरफेस में हल्का सा यहाँ पे कर्वेचर देना पड़ेगा, समझ आ रहा है? मतलब कि ऐसे इसको बना दो अगर, ठीक है, बजाय इसके वेज की शेप ऐसी होगी तो एनर्जी लॉस के पूरे चांस है। और वेज का अगर तुमने सरफेस को ग्रेजुअली हॉरिजॉन्टल करके और फिर खत्म किया है, ठीक है, इसमें एनर्जी लॉस के चांस खत्म हो चुके हैं। मतलब कि हमको इसकी ट्रैजेक्टरी स्मूथ, जो इस ब्लॉक की ट्रैजेक्टरी है वो हमें स्मूथ रखनी है, उसके अंदर अगर कोई, अ, कॉर्नर आ गया तो फिर एनर्जी लॉस के चांस क्रिएट हो जाते हैं। तो क्वेश्चन में ये बात बोल दी गई है। देखो यहाँ पे अगर इतनी सटल चीज दिखाई भी जाती, ठीक है, इतना हल्का सा कर्वेचर दिखाई भी जाता, ज्यादातर बच्चे ना उस हल्के से कर्वेचर को नोटिस ही नहीं करते, और ये उन बच्चों की गलती नहीं होती क्योंकि इतनी सटल चीजें प्रिंट के अंदर पकड़ पाना बहुत मुश्किल है, अनलेस कि आपको ये पता है कि भाई इस प्रिंट के अंदर गलती मिलना इंपॉसिबल है, इसके अंदर एक छोटी छोटी हर छोटी चीज का कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस है, ऐसा नहीं होता है, मतलब ठीक है, ऐसा नहीं है, इतना फेथ हमें नहीं है किसी प्रिंटेड मटेरियल पे। तो इसीलिए ये दिखाने की जगह ये बोल दिया गया है कि भाई आप मान लो कि एनर्जी लॉस नहीं है, तो मान ले भाई, ऐसे कैसे मान ले, प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली पॉसिबल भी तो होना चाहिए तब मान लेंगे। तो क्या प्रैक्टिकली पॉसिबल है? हाँ भाई प्रैक्टिकली भी पॉसिबल है, आप यहाँ पे हल्का सा कर्वेचर दे दो तो प्रैक्टिकली भी पॉसिबल है। तो फिर दे क्यों नहीं रखा? दे इसलिए नहीं रखा क्योंकि तुमको दिखाई नहीं देगा, मतलब तुम नोटिस ही नहीं कर पाओगे। दे भी मेरे को देने के बाद भी ये सेंटेंस तो लिखना ही पड़ेगा, ठीक है, इसलिए नहीं दे रखा। या मैं यूँ भी कह सकता हूँ कि भाई दे रखा है, तुम देख नहीं पा रहे, जो कि मैं कह रहा हूँ, है ना। तो कहने का मतलब यह है कि अभी इस स्टेटमेंट को वैलिड मान लेते हैं और अब आगे बढ़ते हैं। तो अब क्वेश्चन कह रहा है कि भाई बेयर मिनिमम यू की बात करो। बेयर मिनिमम यू का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे चढ़ेगा, ये आगे चलने लगेगा, ये चढ़ता जाएगा, चढ़ता जाएगा, चढ़ता जाएगा। अगर ये चढ़ते चढ़ते वेज के रेस्पेक्ट में कहीं पर रुक गया तो ये वापस नीचे फिर जाएगा बिना ऊपर गए। तो हमको चाहिए कि ये चढ़ते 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 यहाँ तक पहुँचे और चाहे यहाँ पहुँच के मोमेंट्री रेस्ट पे आ जाए वेज के रेस्पेक्ट में, वेज के रेस्पेक्ट में we are fine with that, ठीक है। मतलब हम जो कंडीशन चाह रहे हैं, हम ये कंडीशन चाह रहे हैं कि ये वेज था, ठीक है, ये ब्लॉक था, ये इधर यू स्पीड से आया और उसके बाद कुछ देर बाद ये मान लो वी स्पीड से जा रहा है, तो ब्लॉक यहाँ पे पहुँच जाए, चाहे यहाँ पहुँच के ये वेज के रेस्पेक्ट में मूव ना भी कर रहा हो, ठीक है, वेज के रेस्पेक्ट में मूव ना कर रहा हो, लेकिन ग्राउंड के रेस्पेक्ट में तो कर ही रहा होगा। मतलब अगर मैं कह रहा हूँ कि वेज के रेस्पेक्ट में मूव नहीं कर रहा, तो इस ब्लॉक और वेज की जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो जीरो हो जानी चाहिए, ठीक है। तो वेज अगर वी से जा रहा है तो ये भी वी से जाना चाहिए, ठीक है। अब ये क्या ये वी हमें पता है, तो देखो जिस समय क्लाइंबिंग चल रही है, यानी कि इन दोनों के इंटरमीडिएट सिचुएशन की बात करते हैं, इन दोनों के इंटरमीडिएट सिचुएशन की बात करते हैं, उस समय फोर्सेस अगर हम बनाएं, ठीक है, इसके ऊपर नॉर्मल फोर्स, इसका रिएक्शन, इसके ऊपर एक ग्राउंड से फोर्स, ठीक है, इसका वेट W1 और इसका वेट W2, ये फोर्सेस है, नोटिस कर लो पूरे सिस्टम के ऊपर, मतलब ब्लॉक के ऊपर है दो फोर्स, नॉर्मल और उसका वेट, वेज के ऊपर है तीन, नॉर्मल, ग्राउंड से नॉर्मल और उसका वेट, ठीक है। इनमें से एन है इंटरनल, इसको हटा दो, एन है इंटरनल, ठीक है, और बाकी तीनों फोर्सेस है वर्टिकल। इसका मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, इसलिए हम हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मोमेंटम को कंजर्व करवा सकते हैं। तो मोमेंटम कंजर्वेशन का लॉजिक देने के बाद हमने समझ लिया है कि भाई मोमेंटम कंजर्वेशन एप्लीकेबल है, तो अब मैं मोमेंटम को कंजर्व करवा देता हूं। तो मैं क्या लिखूंगा, इसका मास ईटा एम है, इसका मास एम है, तो मैं लिखूंगा M U plus eta M into zero initial momentum equal to M V plus eta M into V, ठीक है। तो यहां से v की वैल्यू आ जाएगी M U divided by M into one plus eta, यानी कि u upon one plus eta. ये हमको v पता लग गया, ठीक है। अब हम एनर्जी इक्वेशन लिख देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन बोल रखा है कि कोई एनर्जी लॉस नहीं हुआ, तो हम एनर्जी इक्वेशन लिख सकते हैं, ठीक है। तो v की वैल्यू ये लेकर मैं एनर्जी इक्वेशन लिखता हूँ, जगह चाहिए थोड़ी सी तो इसको मिटा देते हैं, ठीक है। आप लोगों को अगर ये इक्वेशन वापस देखनी है, ऑफकोर्स आप वीडियो को बैक करके देख पाएंगे, ठीक है। तो एनर्जी इक्वेशन क्या लिखेंगे हम, हम लिखेंगे <clears throat> work done by gravity minus M G H. Question में हमको ये हाइट दे रखी है, ठीक है, तो इसकी हाइट एच से बढ़ गई है, दूसरे की हाइट चेंज ही नहीं हुई है, हाइट बढ़ने पे ग्रेविटी का वर्क नेगेटिव होता है, और कोई वर्क कर नहीं रहा है, तो work done by gravity equal to, अच्छा और कोई वर्क कर नहीं रहा है, है ना, चलो इसको भी इस पर इलाबोरेट नहीं करता हूँ मैं। Work done by gravity equal to change in kinetic energy, तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी कितनी है, half into eta plus one into M. ये सारा का सारा मास जो है ये वी स्पीड से जा रहा है, और वी कितना था, u upon one plus eta, ठीक है, minus half M U square. तो इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो हमें यू की वैल्यू पता लग जाएगी, ठीक है। तो मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, आप सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा, वेरी श्योर अबाउट दैट, ठीक है। तो आंसर जो है वो सी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो आपने देख लिया। इसमें सीखने लायक बात क्या थी, इसमें सीखने लायक बात ये थी कि किस ये जो कर्वेचर वाली चीज है ये आपके दिमाग में होनी चाहिए। जो अच्छा क्वेश्चन अगर कोई फ्रेम करेंगे तो उसमें कर्वेचर नहीं देंगे, ठीक है, ये शार्प कॉर्नर देंगे एंड देन एनर्जी, मतलब इस बात पे रिलाई करेंगे कि आपको यहाँ पे डील करना आता हो कि ये जब ऊपर चढ़ेगा तो केवल ऊपर चढ़ने की प्रोसेस में इसकी <clears throat> स्पीड कितनी हो चुकी होगी, वो यू नहीं रहेगी, चेंज हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद फिर आगे क्वेश्चन बनेगा। ऑलराइट बच्चों, तो अब हम आते हैं इस क्वेश्चन पे। अगेन इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, फैबुलस क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है ये। मतलब कंफ्यूजिंग का मतलब जनरली मैंने देखा है कि बच्चे इसमें पहला आंसर निकालते हैं वो गलत ही होता है, उसके बाद फिर वो सोल्यूशन देखते हैं, सोल्यूशन देख उनको लगता है कि हाँ सोल्यूशन में कोई गलती तो नहीं है, तो ये आंसर ये होना चाहिए, हो सकता है, लेकिन उनको ये पता नहीं लगता है कि हमारे सोल्यूशन में क्या गलती थी, मतलब कि प्रॉब्लम कहाँ थी उसके अंदर। तो इसीलिए तो तुम ये बात अप्रिशिएट कर सको, मतलब तुम जब तक इस खड्डे में गिरोगे नहीं तब तक तुम्हें समझ में नहीं आएगा कि इस खड्डे में क्यों गिर गए तुम, ठीक है। तो पहले खड्डे में गिरो, यानी कि इस क्वेश्चन को खुद ट्राई करो, ठीक है। तो मैं हट जाता हूँ साइड में, आप इस ट्राई को क्वेश्चन को ट्राई कर लीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है मैं एक बार समझा देता हूँ। क्वेश्चन ये कह रहा है, ठीक है, कि एक कारपेट था, ठीक है, ऐसे मान लेते हैं कारपेट बिछा हुआ था, ठीक है। इस कारपेट को हमने उठा के इस एंड को पकड़ के यूं फोल्ड करना स्टार्ट कर दिया, यानी कि कुछ देर बाद कारपेट हमें कुछ ऐसा नजर आएगा, ठीक है, मतलब कि ये है, ठीक है। अब ये जितनी भी लेंथ है, ये लेंथ यहाँ ऊपर फोल्ड करी जा चुकी है, समझ में आ रहा है। हम इस एंड को पकड़ के यूं खींच रहे हैं, ठीक है, यानी कि अगर ये लेंथ सपोज, ये लेंथ सपोज अगर ए है, ठीक है, तो ये लेंथ भी ए होगी, ठीक है, ये लेंथ भी ए होगी, ठीक है। तो ये एंड जो है, ये एंड हमें कांस्टेंट स्पीड से खींच रहे हैं, इस एंड को कांस्टेंट स्पीड से खींच रहे हैं, ठीक है। तो मूविंग पार्ट का अब ये पढ़ते हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। इसमें क्या क्या रखा है, velocity of centre of mass of the moving part, ठीक है, velocity of the centre of mass of the moving part, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो वी की वैल्यू हमें दे रखी है वन। तो अगेन आई होप कि आप लोगों ने इस क्वेश्चन को ट्राई कर लिया है, बहुत लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर निकाला होगा वन वन, मतलब वन कितना ऑब्वियस आंसर है, है ना। क्यों सर ऑब्वियस आंसर, क्यों ऑब्वियस आंसर कैसे, भाई देख लेते हैं। मूविंग पार्ट, देखो ये जितना भी पार्ट मैं बता रहा हूं कि आप लोगों ने वन क्यों निकाला होगा, वन गलत है, लेकिन पहले समझते हैं कि वन आपने निकाला क्या सोच के होगा, या जिन्होंने भी निकाला। ये है मूविंग पार्ट, ठीक है, बाकी जो फर्श पे कारपेट पड़ा है वो तो रेस्ट पे है, ठीक है, तो है मूविंग पार्ट ये, ठीक है। और ये अगर मूविंग पार्ट है, इस एंड को अगर मैं वी से खींच रहा हूं तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये पूरा का पूरा टुकड़ा ही वी से जा रहा होगा? इस, इस लॉजिक में तो कोई गलती नहीं है ना, ठीक है। कारपेट को हम एक इनइलास्टिक इनएक्सटेंसिबल क्लोथ की तरह मान लेते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इस एंड को वी से खींच रहा हूं तो ये वाला पॉइंट भी वी से जाएगा, ये वाला पॉइंट भी वी से जाएगा, ये पॉइंट भी वी से जाएगा, ये पॉइंट भी वी से जाएगा, सभी तो वी से जाएंगे, ठीक है, सब वी से जाएंगे। तो मूविंग पार्ट ये है, इस टुकड़े का हर एक पॉइंट वी स्पीड से जा रहा है, तो मूविंग पार्ट का सेंटर ऑफ मास जो कि मूविंग पार्ट का मिड पॉइंट होगा, ठीक है, जो कि मूविंग पार्ट का मिड पॉइंट होगा, तो कौन सा पॉइंट होगा भाई वो, उसको हम किस कलर से मार्क करें, इससे करें, ठीक है, ये दिख रहा है। तो मूविंग पार्ट का सेंटर ऑफ मास है ये, जब सारे पॉइंट वी से चल रहे हैं तो ये भी वी से चल रहा है, तो आंसर होना चाहिए वन, लेकिन आंसर वन नहीं है। कहां इस लॉजिक में गलती कहां है, ठीक है। अब जैसे ज्यादातर लोग क्या करते हैं, वो कहते हैं कि भाई ये सब छोड़ो, मैं तुम्हें बताता हूँ सोल्यूशन क्या होगा, सोल्यूशन एक्सप्लेन कर देंगे, सॉल्व करने पे आंसर आता है थ्री बाय फोर, ठीक है। अच्छा, बच्चे उस सोल्यूशन में भी गलती नहीं ढूंढ पाते हैं, सबको सही लगता है, अभी मैं करूंगा तो भी सब कुछ सही लगेगा। लेकिन हम दूसरे सोल्यूशन की बात करें, पहले ये तो समझे कि इसमें गलती कहाँ है, इसमें गलती कहाँ है।
ठीक है, तो अगेन ये JEE Advanced लेवल के कॉन्सेप्ट है बच्चों, एकदम से नहीं चमकेंगे, ठीक है, स्पेशली अगर तुमने हार्ड क्वेश्चंस पे अपने ब्रेन को डेवलप नहीं करा है तो कोशिश करते हैं। देखो अगर ये लेंथ फिक्स होती, ठीक है, ये लेंथ मान लो ए है और ये ए ही रहती और मैं इसको वी से लेके जाता, तो मेरा ये कहना ठीक रहता कि सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी we है। लेकिन ये लेंथ भी चेंज हो रही है, पीछे मास ऐड होता जा रहा है, पीछे मास ऐड होता जा रहा है, हो रहा है ना, जैसे जैसे आगे खिसक रहा है पीछे मास जुड़ता जा रहा है। तो इस समय सेंटर ऑफ मास यहां पर है। सपोज इस समय किसी भी समय हमने जब इस टुकड़े को देखा तो सेंटर ऑफ मास जहां पे था वहां पे मैंने पेंट कर दिया सपोज, मतलब कि ठीक है हमारे पास कोई जरिया है जिससे हमने मतलब पिचकारी से पेंट मारा इस पॉइंट पर, जाके पेंट चिपक गया इस पॉइंट पे। क्या डीटी समय बाद तुम इसी पेंट, इसी जहां पे पेंट जाके लगा था, क्या तुम उसको सेंटर ऑफ मास अभी भी कह सकते हो? सोच के देखो, पीछे मास ऐड हो गया है, तुम्हारा पेंट आके लगा था यहां पर, ये पार्ट अभी भी मूव कर रहा है, ये पीछे चलेगा, ठीक है, ये पार्ट अभी भी मूव कर रहा है। अब डीटी समय के बाद क्योंकि तुम्हें पीछे और मास दिखाई दे रहा है, तो अब पूरी लेंथ का मध्य बिंदु, मिड पॉइंट, वो जगह नहीं है जहां पे तुमने पेंट मारा था, वो इसके पीछे चला गया है, ठीक है, वो इसके पीछे जा चुका है, समझ में आ रहा है? तो ये पीछे लगातार मास के ऐड होने की वजह से सेंटर ऑफ मास में इंटरनल स्लाइडिंग हो रही है, मतलब कि चेन के या कारपेट के जिस बिंदु पर, जिस पॉइंट पर सेंटर ऑफ मास अभी था, ठीक है, उस पर अगर मैं एक निशान बना के छोड़ दूं तो डीटी समय के बाद मैं सेंटर ऑफ मास को क्लेम नहीं कर सकता, सेंटर ऑफ मास पीछे चला गया होगा। तो जहां पे पेंट लगा है उस पॉइंट की वेलोसिटी वन है, ठीक है, पेंट की वेलोसिटी वन है, लेकिन सेंटर ऑफ मास तो उस पेंट वाली जगह पर फिक्स कहां है, वो तो पीछे खिसकता जा रहा है, इसीलिए आंसर वन से कम आएगा। तो पहले हमें यह समझने की जरूरत थी कि ये वन मीटर पर सेकंड गलत क्यों था। आई होप ये बात समझ में आ रही है, नहीं समझ में आ रही तो इस वीडियो को सोचो, पहले खुद ब्रेनस्टॉर्मिंग करो, मैं क्या कह रहा हूं, मेरे शब्दों को समझने की कोशिश करो, नहीं समझ में आ रहा तो इस वीडियो को लूप में देखते रहो, ये पिछले दो मिनट का जो एक्सप्लेनेशन है इसको लूप में देखते रहो, एक पॉइंट पे चमक जाएंगी चीजें। समझने का यही तरीका होता है, मतलब समझाने के लिए जो बातें बताने की जरूरत थी, जो वर्ड्स मुझे यूज करने चाहिए थे वो मैं कर चुका हूँ, ठीक है। अब तुम्हें इसी को लूप में सुनते रहोगे, एक पॉइंट पे क्लिक कर जाएगा कि क्या हो रहा है, ठीक है, और तुम्हें बड़ा मजा भी आएगा उसके बाद। तो ये तो हो गई इस सोल्यूशन में गलती। अब बात आती है कि भाई सर सेलेक्ट करेक्ट सोल्यूशन क्या है, फिर वो बता दो। तो करेक्ट सोल्यूशन ना एक्चुअली बहुत सिंपल है, मतलब it's it's a question which is actually based on definition. क्या मतलब है सर आपका, मैं बताता हूँ। देखो हमको क्वेश्चन में क्या दे रखा है, हमको क्वेश्चन में दे रखा है कि इस पॉइंट की वेलोसिटी वन है, तो मैं इस पॉइंट का डिस्टेंस किसी स्टेशनरी पॉइंट से कुछ लिख देता हूं, ठीक है। सपोज मैं इस पॉइंट के डिस्टेंस को एक्स वन लिख देता हूं, तो क्वेश्चन के अनुसार हमें d x one by d t को वी बताया गया है, यानी कि वन बताया गया है, ठीक है, कोई गलती नहीं है यहाँ तक, सब सही लग रहा है यहाँ तक, ठीक है। वेलोसिटी जब हम किसी पॉइंट की मेजर करते हैं तो उसका हम किसी फिक्स्ड पॉइंट से कुछ डिस्टेंस लेते हैं, कुछ नाम देते हैं उस डिस्टेंस को, और फिर उसका जो डेरिवेटिव होता है वो हमें वेलोसिटी, मतलब वेलोसिटी ग्राउंड फ्रेम हो गई, क्योंकि ये पॉइंट ग्राउंड फ्रेम में रेस्ट पे, ठीक है। अब हमें, अब मूविंग पार्ट कौन सा है, क्या मैंने मूविंग पार्ट को सही पहचाना था? तो बिल्कुल सही पहचाना था। मूविंग पार्ट ये है, ये वही लेंथ है जो यहाँ से फोल्ड हो गई है, तो अगर ये लेंथ है तो ये लेंथ भी है, तो यहाँ तक भी कोई गलती नहीं है, इस आर्ग्यूमेंट में कोई गलती नहीं थी। तो मूविंग पार्ट का सेंटर ऑफ मास इस समय यहाँ पर है, तात्क्षणिक इस समय यहाँ पर है, ठीक है, यानी कि मूविंग पार्ट के मोमेंट पॉइंट पे, इसमें भी कोई गलती नहीं थी। गलती इसमें थी कि डीटी समय बाद वो ये वाला पॉइंट नहीं रहेगा जिसमें हमने पेंट मार दिया था। अभी मैंने पेंट यहाँ पे मारा है और मैं कह रहा हूँ कि सेंटर ऑफ मास अभी यहाँ पर है, इसमें कोई गलती नहीं है। तो इस समय मूविंग पार्ट के सेंटर ऑफ मास का जो इस फिक्स्ड लोकेशन से डिस्टेंस है ठीक है, ये है a plus a by two यानी कि थ्री ए बाई टू, ठीक है। और एक और चीज नोटिस करो कि एक्स वन क्या चीज है, ठीक है, एक्स वन ये पूरी लेंथ है यानी कि ये ए प्लस ए है, तो एक्स वन है टू ए, यानी कि d x by d t, इसको हम लिख सकते हैं d by d t of two a, ठीक है। तो यहां से ये भी पता लग रहा है कि two times of d A by d t जो है वो है वन, यानी कि d A by d t, ठीक है, यहां से करते हैं तो d A by d t जो है वो है हाफ, ठीक है, हो गया। हमको चाहिए d x c m by d t, तो ये होगा three by two times of d A by d t, यानी कि ये होगा three by two times of half, यानी कि ये होगा थ्री बाई फोर। आया समझ में बच्चों? ठीक है, तो क्या इसमें वो फैक्टर रोल प्ले नहीं कर रहा कि डी टी समय के बाद सेंटर ऑफ मास की पोजीशन बदल जाएगी? मतलब हमने क्या किया, हमने इंस्ट-, हमने किसी भी समय ये सारी चीजें वैलिड है, मतलब कि आ, किसी भी इंस्टेंट पर मूविंग पार्ट का मिड पॉइंट जो होगा वो सेंटर ऑफ मास होगा, और मैंने एक्स सी एम की वैल्यू ए की टर्म्स में लिख दी है, ए चेंज हो रहा है, ठीक है। तो मतलब ये बात हमेशा ट्रू है ना, थोड़ी देर बाद तुम फिगर बनाओगे तो ये ए मान लो बी में चेंज हो चुका होगा, ठीक है, ए बढ़ के बी हो चुका होगा, उस समय सेंटर ऑफ मास की लोकेशन वो थ्री बी बाई टू ही होगी। तो ये इक्वेशन जो है ये हर समय वैलिड है, इसलिए प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो रही है, ठीक है। लेकिन हमारा जो लॉजिक था, कौन सा लॉजिक, कि मिड पॉइंट वन से जा रहा है वो ठीक था, लेकिन कुछ देर के बाद जिस पॉइंट को तुमने मिड पॉइंट माना था वो मिड पॉइंट रहेगा ही नहीं, वहां पे हम मिस कर गए थे चीजों को अपने प्रीवियस लॉजिक के अंदर, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है, ठीक है। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छा भी लगा है, लगना चाहिए, जिनको समझ में आ गया होगा उनको तो बड़ा एंथ्रोलिंग लगा होगा, मजा आया होगा, ठीक है। तो बच्चों बस आज के लिए इतना ही। आज के क्वेश्चंस थोड़े ज्यादा डिफिकल्ट थे, आई होप आप लोगों को मजा आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट सेशन के अंदर मैं आरबीडी, रोटेशनल आरबीडी के कुछ क्वेश्चंस लेकर आऊंगा, और आपके लिए चीजें स्मूथ रहें इसके लिए हम आरबीडी के पहले दो सेशंस के अंदर हम कुछ रिलेटिवली आसान क्वेश्चंस करेंगे, और जो तीसरा सेशन मैं करूंगा आरबीडी का, उस पर मैं आरबीडी के यानी कि रोटेशनल रिजिड बॉडी डायनामिक्स के यानी कि रोटेशन चैप्टर के कुछ कठिन सवाल आप लोगों को कराऊंगा। तो पहले दो सेशंस के अंदर बेसिक कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करना सीखेंगे, ठीक है, थोड़ी सी अच्छी अच्छी सिचुएशंस के अंदर, और फिर हम मोर कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को पिक करेंगे। तो नेक्स्ट तीन सेशंस आप बिल्कुल मिस मत करिएगा, क्योंकि उसमें आप रोटेशन चैप्टर को में कितनी इंट्रिकेसीज हैं, कैसी सिचुएशंस हैं, उनको डील करना सीखेंगे, ठीक है बच्चों। With that I will bid farewell for today. I hope you enjoyed the sessions and keep following this series and keep following the channel guys. Subscribe it if you haven't done it yet. और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक करिएगा। कमेंट्स में आप कुछ भी लिखेंगे, I will come back and check the comments. और बच्चों, बाय बाय, टेक केयर।